अगर दोस्तों हमें बैंक से लोन लेना हो या फिर महिला समिति या फिर जेएसपीएल के माध्यम से जो लोन मिल रहा है, अगर दोस्तों हमें ये लोन लेना है तो हमारे पास उद्यम रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो चलिए आगे जानेंगे दोस्तों किस प्रकार से हम उद्यम रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं और किस प्रकार से हमें online रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। आगे दोस्तों हम स्टेप बाय स्टेप जानने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। लेकिन दोस्तों हर बार की तरह वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूंगा, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल new update online को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे जानेंगे किस प्रकार से हमें उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए online रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। उद्यम रजिस्ट्रेशन की सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए दोस्तों हमें चार चीज़ों की आवश्यकता होगी। पहला हमारा आधार कार्ड, दूसरा पैन कार्ड, तीसरा बैंक अकाउंट और चौथा में हमारे आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। तो चलिए आगे जानेंगे किस प्रकार से हमें रजिस्ट्रेशन करना होता है। दोस्तों हम दो माध्यमों से उद्यम रजिस्ट्रेशन की सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं online रजिस्ट्रेशन करने के बाद। तो चलिए पहला माध्यम रहा दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो आप देख पा रहे होंगे, Udyam registration dot G O V dot in. इस ऑफिशियल वेबसाइट की मदद से आप उद्यम रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं online करने के बाद। दूसरा माध्यम रहा दोस्तों हम डिजिटल सेवा की पोर्टल की मदद से भी उद्यम रजिस्ट्रेशन के लिए online रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम डिजिटल सेवा की पोर्टल की मदद से उद्यम रजिस्ट्रेशन की सर्टिफिकेट को online करेंगे और उसके बाद सर्टिफिकेट भी प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों हमें करना क्या है, डिजिटल सेवा के पोर्टल को ओपन करना है। इसके बाद हमें लॉगिन भी कर लेना है। जैसे हम लॉगिन कर लेंगे फ्रेंड तो पहला डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का आप देख पाएंगे। अब हमें करना क्या है, सर्च की मेनू में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें टाइप करना है सिंपली उद्यम रजिस्ट्रेशन। जैसे ही हम उद्यम रजिस्ट्रेशन टाइप करेंगे फ्रेंड, पहली ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे उद्यम रजिस्ट्रेशन की, यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। पहली डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का आपको नजर आएगा। अब हमें लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक कर देना है आगे के प्रोसेस में चलने के लिए। अब हमें पहला काम क्या करना है फ्रेंड, जिनका भी आप उद्यम रजिस्ट्रेशन के लिए online करना चाह रहे हैं उनका आधार नंबर यहाँ पे फिल करना होगा। उसके बाद उनका नाम यहाँ पे फिल करना होगा आगे नेम ऑफ एंटरप्रेन्योर में। इसके बाद हमें करना क्या है friend, simply validate and generate OTP पे क्लिक कर देना है। हमारा आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को आगे वैलिडेट हमें करना होता है। मोबाइल ओटीपी आने के बाद इसे हम वैलिडेट कर देंगे। मोबाइल ओटीपी वैलिडेट करने के बाद नेक्स्ट डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा, जहां पे हमें पैन नंबर फिल करना रहता है। आप यहां पे रीड एंड वॉच कर पा रहे होंगे friend, your Aadhaar has been successfully verified, you can continue Udyam registration process. अब हमें करना क्या है, सबसे पहले तो टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हमें सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। पहला ऑप्शन प्रोप्राइटरी का है, एकल स्वामित्व, अगर आप इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो पहली ऑप्शन को आपको लेना रहता है। इसी प्रकार से दोस्तों सारी ऑप्शन को आप देख पा रहे होंगे। किसी महिला समूह का करना है, सेल्फ हेल्प ग्रुप का, तो उसका अलग है, सोसाइटी का अलग है, ट्रस्ट का अलग है। तो यहाँ पे सारी ऑप्शन को आप देख पा रहे होंगे। अभी हमें करना क्या है फ्रेंड, अगर किसी इंडिविजुअल व्यक्ति का उद्यम रजिस्ट्रेशन करना है तो हमें प्रोप्राइटरी को सिलेक्ट करना चाहिए। इसके बाद हम अपने पेन नंबर को डालेंगे जिनका भी हम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। पेन नंबर डालने के बाद पेन वैलिडेट पे हमें क्लिक करना रहता है नेक्स्ट डैशबोर्ड में जाने के लिए। फिर से हम करेंगे क्या फ्रेंड, कर्सर को डाउन करेंगे, इसके बाद हमें कंटिन्यू करना रहता है। नेक्स्ट डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का आपके पास होगा। अगर आपने 2019-22 में आईटीआर फाइल किया है तो येस करेंगे, वरना इसे आपको नो करना है। इसी तरह से अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको आईटीआर पे क्लिक करना है, और नहीं करते हैं तो यहाँ पे नो की ऑप्शन होगी, वहाँ पे आपको नो कर देना है। इसके बाद अगर आपके पास जीएसटीआईएन नंबर है तो आप यस करेंगे, वरना इसे आप नो कर देंगे फ्रेंड। तो नो करना है हमें। उसके बाद कर्सर को हम डाउन करेंगे। नेम ऑफ एंटरप्रेन्योर में आप देख पा रहे होंगे हमारी नाम यहाँ पे शो कर रही है। जिस व्यक्ति का भी आप करेंगे उसका नाम यहाँ पे शो करेगा, क्योंकि आधार कार्ड और पैन कार्ड के माध्यम से ये रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है। तो आप यहाँ पे नाम देख पा रहे होंगे। इसके बाद करना क्या है, अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद ईमेल आईडी को भी आगे फिल कर देंगे आप इस ऑप्शन में। अब हमें आगे करना क्या है फ्रेंड, फिर से कर्सर को डाउन करेंगे। यहाँ पे देख पा रहे होंगे सोशल कैटेगरी, जिस भी जाति वर्ग से वो होंगे वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सारी ऑप्शन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, general, S C, S T, O B C, तो जिस भी जाति कास्ट से होंगे तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसी प्रकार से दोस्तों जेंडर में आप लिंक सेलेक्ट कर लेंगे, महिला या पुरुष जो भी हो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर कैंडिडेट विकलांग है तो आप यहाँ पे दिव्यांग में यस कर सकते हैं, और विकलांग नहीं है तो आपको यहाँ पे नो करना है। इसके बाद फिर से कर्सर को आपको डाउन कर देना है। नेम ऑफ एंटरप्राइज में दोस्तों आपको करना क्या है, जिस भी दुकान का आप रजिस्ट्रेशन करना चाह रहे हैं, जिस भी दुकान के नाम से, उस दुकान का नाम यहाँ पे आपको फिल कर देना है। तो जो भी कैंडिडेट का दुकान का नाम हो उस नाम को यहाँ पे आपको फिल कर देना है। प्लांट यूनिट नेम में भी उसी दुकान का नाम को यहाँ पे फिल कर देना है फ्रेंड। इसके बाद आपको आगे एड यूनिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एड यूनिट पे क्लिक करेंगे, जो भी दुकान का नाम होगा आप यहाँ पे यूनिट नेम में आप इसे देख पा रहे होंगे। फिर से अब हमें आगे क्या करना है, कर्सर को थोड़ी फिर से डाउन करेंगे। अब हमें आगे क्या करना है फ्रेंड, लोकेशन ऑफ प्लांट में यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तो वो दुकान के नाम यहाँ पे शो करेगी जिसे आपने फिल किया था। तो हमें क्या करना है, इसे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों दुकान किस स्थान पे है वो सारी जो एड्रेस है उसे आप यहाँ पे फिल कर देंगे, या फिर आधार में जो एड्रेस है उसे भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। नेम ऑफ प्रेमिसेस बिल्डिंग में आपको क्या करना है, जिनका भी आप उद्यम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनका नाम पहले यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद village, block, road, street, city, pin code, state, district, ये सारी चीज़ों को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना रहता है या फिर इसे आप फिल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को जब हम फिल कर लेंगे, इसके बाद दोस्तों हमें एड प्लांट में क्लिक करना रहता है, तो ये ऐड हो जाएगी। सेम उसी प्रकार से दोस्तों ऑफिशियल एड्रेस में भी आपको सेम एड्रेस जो आपने फिल किया था पहले उसी एड्रेस को यहाँ पे फिल करेंगे और इसे भी आपको ऐड करना रहता है। फोर्टीन नंबर में हमसे पूछा जा रहा है क्या आपने उद्यम रजिस्ट्रेशन पहले भी किया है या फिर नहीं किया है। अगर आपने पहले किया है तो प्रीवियस यूएम में उस नंबर को यहाँ पे फिल करना होगा, वरना दोस्तों अगर आप नया फाइल कर रहे हैं तो इसके लिए आप नॉट अवेलेबल पे क्लिक करेंगे। अब हम फिफ्टीन नंबर पे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पे क्या फिल करना है क्या नहीं करना है। डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन रजिस्ट्रेशन में दोस्तों जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उस डेट को फिल कर देंगे जब से दुकान आप चला रहे हैं, एक साल पीछे से या फिर एक दो साल पीछे से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी डेट मेरी दुकान ओपनिंग हुई थी उस डेट को यहाँ दोनों स्थानों पे कॉमेंसेंसमेंट में भी वही फिल करना है। ये दोनों जगह पे आप फिल करने के बाद अब आपको फिर से कर्सर डाउन करना है। इसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या है, बैंक डिटेल में जिसका भी आप उद्यम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनका बैंक डिटेल यहाँ पे फिल करना होगा, जैसे कि बैंक का नाम, आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर, ये सारी चीज़ें आपको फिल करना होगा। सेवनटीन नंबर में महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों, इसमें दो चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज। अगर उस दुकान में कोई चीज़ बनाया जाता है या फिर निर्माण किया जाता है तो मैन्युफैक्चरिंग में आपको सेलेक्ट करना है। अगर उस दुकान से कोई भी चीज़ सेल किया जाता है तो आपको सर्विसेज पे क्लिक करना रहता है फ्रेंड। तो अगर आप किसी भी सामान को बनाते नहीं है, बस सेल करते हैं, तो सर्विसेज में आपको क्लिक करना है। इसके बाद नॉन ट्रेडिंग या फिर ट्रेडिंग ये आपको सिलेक्ट कर लेना है, तो हमें नॉन ट्रेडिंग यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अब आगे 18 नंबर में महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिसे आपको ध्यानपूर्वक सिलेक्ट करना है, जैसे कि एनआईसी कोड। अब दोस्तों हमने राज मोबाइल के नाम से इसका रजिस्ट्रेशन करना है तो मोबाइल रिपेयरिंग का कार्य होता है, तो इस प्रकार का हम एनआईसी कोड यहाँ सेलेक्ट करेंगे। आगे आप देखेंगे कि किसी जनरल स्टोर का करना है या फिर और भी बहुत सारी दुकानें होती हैं, तो उस प्रकार का एनआईसी कोड आपको गूगल से सर्च कर लेना होगा, तब जाके ये समझ पाएंगे कि किस प्रकार से आपको इसे सेलेक्ट करना है। तो अगर हम मोबाइल रिपेयरिंग का कार्य करते हैं दोस्तों तो इस प्रकार का एनआईसी कोड जब हम यहाँ पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी। तो जो भी सूटेबल होगा उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड जैसे ही हमने मोबाइल लिखा तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे पहली ऑप्शन है manufacturing of pager cellular phone other mobile communication equipment. जैसा कि दोस्तों हम तो मैन्युफैक्चरिंग कर नहीं रहे हैं, बस रिटेल या फिर रिपेयरिंग का कार्य कर रहे हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड, सेकेंड ऑप्शन जो हमारा है होलसेल टेलीफोन मोबाइल फ़ोन, तो जो भी सूटेबल आपको एनआईसी कोड नज़र आएगी उसे ही आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दो डिजिट का एनआईसी कोड खुद सेलेक्ट हो जाएगा, चार डिजिट का खुद से सेलेक्ट हो जाएगा, पाँचवें डिजिट का अगर सेलेक्ट खुद से नहीं होता है ऑटो सेलेक्ट, तो आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हमें ऐड एक्टिविटी पे क्लिक करना रहता है। जब आप इसे ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स, फिर से आपको कर्सर को डाउन करना है। अब आपको बताना है दोस्तों जो आपका शॉप है या दुकान है वहाँ पे कितना महिला या पुरुष कार्य करते हैं, तो जितने भी लोग आपके शॉप पे कार्य करते हो वो यहाँ पे डाटा भर देना है। इसके बाद फ्रेंड हमें फिर से कर्सर को डाउन कर देना है। राइट एंड डाउन वैल्यू में आपको 2019-20 का डाटा यहाँ पे फिल करना है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे दो लाख रुपये देख पा रहे होंगे, तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको फिल कर देना है। जितनी भी हो मान के चले हम यहाँ पे दो लाख भर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों एग्जाम्पल में जीरो भर देंगे, वरना अगर हम जितने भी यहाँ पे भरेंगे एक लाख या जो भी, तो वो माइनस होती चली जाएगी। टोटल में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे माइनस होती चली गई, तो यहाँ पे हमें सिंपली जीरो फिल कर देना है। इसी प्रकार से दोस्तों टोटल टर्नओवर भी आपको फिल करना होगा। जैसे कि हम हर साल आईटीआर फाइल करते हैं, इसकी वजह से ये आप ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल देख पा रहे होंगे। यहाँ पे नई जो आप रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे यहाँ पे आपको टोटल एनुअल टर्नओवर यहाँ पे फिल करना रहता है, तो दो लाख या जो भी वहाँ नजर आए आपको वहाँ पे आपको फिल कर देना है। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें आप दो और देख पा रहे होंगे। Are you interested in getting registration of government e market G M portal, अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं जी एम पोर्टल में तो यस करेंगे, वरना इसे आप नो कर सकते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों are you interested getting register on T R E D S portal, अगर इसमें भी रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं अपने शॉप का तो यस कर सकते हैं, वरना इसे नो भी कर सकते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लगे उसे आप कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड जिला उद्योग कार्यालय आपको सिलेक्ट करना रहता है, तो आप यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो भी आपकी सामने के जिला होगा वो यहाँ पे शो करेगा, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे शो करेगा। उसे सिलेक्ट करने के बाद फाइनली सभी चीज़ों को भरने के बाद submit and get final OTP पे आपको क्लिक करना रहता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर कुछ चीज़ें छूटी हुई हैं तो दोस्तों वो रेड मार्क में आपको नजर आएगी, उसे आप फिर से फिल कर देंगे और नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद फिर से आपको submit and get final OTP पे क्लिक करना है। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगी, जैसे ही उस ओटीपी को वैलिडेट करेंगे आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन का जो भी सर्टिफिकेट नंबर होता है वो आपको शो करेगा। उसके बाद उस सर्टिफिकेट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे के नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे किस प्रकार से उद्यम रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट डाउनलोड किया जाता है। बहुत ही सरल और आसान है दोस्तों डाउनलोड करना, तो वो सब हम आगे जानेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.